किसान आंदोलन के करीब तीन महीने पूरे होने वाले हैं। आंदोलन के प्रमुख चेहरा राकेश टिकैत इन दिनों अलग अलग राज्यों में गांव-गांव जाकर किसान महापंचायत कर रहे हैं। गांव में होने वाली इस महापंचायत को धार देने के लिए खुद गांव के किसान पहली पंक्ति में आ खड़े हुए हैं। महापंचायत और गाजीपुर बॉर्डर पर आंदोलन धीमा न पड़े, उसके लिए महिलाएं और खेत किसान घर घर से चंदा दे रहे हैं। महिलाओं और पुरुष किसानों का कहना है कि सिर्फ पैसे और खाने पीने के सामानों का अभाव इस आंदोलन को नहीं कुचल सकता। देखिए ये रिपोर्ट।
जी, जो किसान आदमी वहाँ पर बैठे हैं उनके लिए, और जो हमारी फसल है उनका चंदा काट के दिया हमने, और जो हमारी फसल है उसके बारे में हम ही तय करेंगे क्या हमें करना क्या ना करना।
ये जो बेचारे बैठे हैं वहाँ, मेरे बेटा है, भैया हैं, सब है, किसानन के नहीं है दिए हैं, जितने हमें पे बन गए इतने दे दिए, आदमी मेरे सिर पे ना जितने बने हमने इतने दे दिए।
यूनियन के दिया अभी आप परेशान कर रहे हैं सब जो है, है ना, हम पे पैसे ना अभी हम मांग के ले आए भी, हम तो जो हम पे कहीं है ही ना जो पैसे भी कर्जा वैसे ही है हम पे तो।
वहाँ कोई जनता कम नहीं है, वहाँ कोई भंडारा कम नहीं है, वहाँ कोई राशन कम नहीं है। लेकिन ये बात ज़रूर हुआ है कि वहाँ पे कुछ लोग हमारे कम हुए हैं, जो मौजूद लोग हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्रत्येक जनपद में कई कई हमारी महापंचायतें हो रही हैं और वो महापंचायतें आज पचास हज़ार से लेकर एक लाख तक की भीड़ की हो रही हैं। कैमरे आपके गवाह हैं, हो रही हैं। तो जैसे अब हमारे यहाँ कल आदरणीय टिकैत साहब आ रहे हैं, तो अब हम गांव में आए हैं। ये हमारा गांव है खैरपुर, ये शहीदों का गांव कहलाए जाते हैं खैरपुर और सैदपुर। ये हमारे यहाँ के बड़े मशहूर गांव हैं। हमारे यहाँ हम लोगों से आए हैं, संपर्क हमने किया है और चलने की अपील हमने की है, इनसे आह्वान किया है। तो यहाँ हमारी माताओं ने, हमारी बहनों ने, हमारे बुज़ुर्गों ने हमें यहाँ पे चंदे के रूप में भी पैसे दिए हैं और हमारे पास प्रत्येक गांव से इसी तरीके से चंदा इकट्ठा हो रहा है। कल यहाँ भी लाखों की तादाद में भीड़ रहेगी, मतलब पचास से एक लाख के करीब की जो संभावना है। तो जो ये पंचायतें हैं, जैसे कि हम वहाँ से मौजूद लोग यहाँ आ गए हैं, तो वहाँ ना मामूली सा कोई फ़र्क पड़ा है, क्योंकि वहाँ से अब जैसे रात दिन टिकैत साहब हैं, आए दिन पंचायतों का आयोजन कर रहे हैं, तो उनके वहाँ ना रहने से भी जो है लोग क्षेत्र में हैं अपने में। हम वहाँ से अपने क्षेत्रों में किसानों को अब जागरूक करने के लिए निकले हैं। क्योंकि लोग अफवाहों का दौर फैला रहे हैं, इसलिए भी ये पंचायतें बहुत ज़रूरी हैं। आज किसान एकत्रित है, पूर्ण रूप से एक साथ है।
और यहाँ से गाँवों से हमें खूब चंदा भी मिल रहा है। अभी बल्कि मुझे बड़ा कष्ट हुआ, एक हमारे थे खैरपुर गांव के मरीज थे, बेचारे बीमार थे, फिर भी उन्होंने कुछ रुपए सात सौ, आठ सौ, नौ सौ रुपये करीब जो है चंदा दिया है हमें। और हमने उनसे आग्रह किया कि आप मत दो, आप बीमार हो। उसने कहा नहीं कोई बात नहीं है, चाहे मेरी दवाई आए ना आए, लेकिन मैं जो है चंदा जरूर दूंगा। और ये मैं आपको बता दूं कि इस बार किसान तन मन धन से एकत्रित हो चुका है। इस बार किसान झूठे वादे, रबड़ की गोली, लाठियों की फटकार, गोलियों की बौछार, वाटर कैनन से वापस नहीं लौटेगा। किसान, किसान पूरे जो है अपने एक मंसूबे के साथ वहां गया है। उसे हर हाल में अपनी भूमि बचाने के लिए, अपनी ज़मीन बचाने के लिए, वो ज़मीन जिसे लाखों करोड़ों साल से उसके पैतृक, उसके जो है बुजुर्ग उसे पीढ़ी दर पीढ़ी देते चले आए, तो किसान का ये मन है कि वो भी अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए इस ज़मीन को सुरक्षित रखे। इसलिए वो पूर्ण रूप से आंदोलन चाहता है, पूर्ण रूप से इन तीनों के जो काले कानून बनाए गए हैं इन्हें समाप्त चाहता है। आप देख रहे हैं महिलाएं भी पैसे दे रही हैं, बच्चे अपनी मनी पॉकेट, अपनी गुल्लकें फोड़ फोड़ के पैसे दे रहे हैं।
रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को जरूर।